हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है H D Fashion में। आपने ये वीडियो देखी होगी, अगर नहीं देखी तो कोई बात नहीं। ये सूट मैंने ऑनलाइन मंगवाया था, तो आज मैं इसी तरीके के सूट्स में क्या-क्या डिज़ाइनिंग कर सकते हैं वो सब बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये पूरा रेडी हो चुका है। इसकी पैंट है, ये सबसे पहले पैंट हमने ये बिल्कुल सिंपल सिलवाई है। अगर आप इसमें कुछ ऐड करवाना चाहते हैं तो आप इसमें बटन्स लगवा सकते हैं नीचे। पैंट के सेंटर में ये दो प्लीट्स डली हुई हैं और ये साइड में वन सिंगल पॉकेट में ये है रेडी। इसके बाद ये अब हमारा सूट है, इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले आ, साइड्स में हम बॉर्डर्स में पाइपिंग दे सकते हैं और साथ ही इसके बैक नेक पे आ, कुछ डिज़ाइनिंग डाल सकते हैं, या तो डोरी पैटर्न हो गया, लटकन पैटर्न्स हो गए, या कुछ लेस वर्क कर सकते हैं, या कुछ और Designs कर सकते हैं, जो कि मैं आपको थोड़ा बहुत आइडिया दे रही हूँ पिक्चर्स के थ्रू। तो ये सब डिज़ाइनिंग हम वेलवेट्स पे कर सकते हैं। तो ये तो हो गई सूट की बात। अब बारी आती है शॉल पर। तो शॉल भी इसकी काफ़ी हैवी है, बट फिर भी हम इसमें और कुछ ऐड करना चाहे तो क्या कर सकते हैं। जैसे इसमें साइड में ना पाइपिंग्स लगी हुई हैं, तो अगर हम इस पाइपिंग्स को रिमूव करके हम इसकी जगह ये मोतियों वाली लेस लगा देंगे तो ज़्यादा अच्छा लुक आएगा इसका। और साथ ही हम इन टैसल्स के जगह कुछ लटकन, हैवी लटकन से लटका देंगे, लगा देंगे तो और भी अच्छा लगेगा। तो ऐसे ही मैं आपके साथ कुछ Designs शेयर कर रही हूँ जो वेलवेट्स पर है। आप किस किस तरीके से उन्हें डिज़ाइन कर सकते हैं। डिज़ाइन दिखाने से पहले मैं इसका लुक दिखा देती हूँ। तो इसका सबसे पहला डिज़ाइन है हमारा शरारा लुक। तो ये वेलवेट पे शरारा लुक है। तो इस सूट की कुर्ती में साइड में लेस दे रखी है और नेक पर भी वर्क हुआ हुआ है, स्लीव्स बॉर्डर में भी वर्क हुआ हुआ है और नीचे शरारा में ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल सिंपल प्लेन है। तो ये भी एक अच्छा आइडिया है जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं। तो नेक्स्ट डिज़ाइन है हमारा ये सर्कुलर प्लाजो Velvet Suit, जिसमें आपको नीचे चौड़ा बॉर्डर मिल रहा है सूट में और दुपट्टे में आपको अप्रॉक्स दो इंच का बॉर्डर मिल रहा है। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है, एक अच्छा डिज़ाइन है जो कि आप वेलवेट में ट्राई कर सकते हैं। तो ये है हमारा तीसरा डिज़ाइन जो कि है सलवार सूट। इसकी कुर्ती में आपको नीचे चौड़ा बॉर्डर मिल जाएगा, स्लीव्स पर भी बॉर्डर मिलेगा और नेक पर भी है, बट वो दुपट्टे की वजह से छुप चुका है, बट फिर भी नेक पे डिज़ाइन है और जो दुपट्टा है उस पर आपको पाइपिंग वर्क मिलेगा। नीचे सलवार के पोंचू में भी आपको एक इंच अप्रॉक्स डिज़ाइन मिल रहा है। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है आपका वेलवेट में। अगर आप इस टाइप के सूट्स का लहंगा बनाना चाहते हैं तो मैं उसका थोड़ा बहुत आपको आइडिया देती हूँ।
जो हमारा फ्रंट का नेक है, अगर आप देख रहे होंगे तो उस पर अच्छा खासा वर्क हुआ हुआ है और उसकी लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, तो उसके आप चोली बनवा सकते हैं। और नीचे जो आपकी कुर्ती में बॉर्डर दिया हुआ है वो आप चोली की वेस्ट साइड पे लगवा सकते हैं, जिसका लुक आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। और साथ ही लहंगे के लिए कुछ एक्स्ट्रा फैब्रिक लेकर वेलवेट का आप इस तरीके से बनवा सकते हैं, जो कि प्लेन वेलवेट पे बस हल्का सा लेस वर्क कर रखा है और नीचे चौड़ा बॉर्डर दे रखा है। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है आपके लहंगे पर्पस से भी। तो इसका दुपट्टा तो ऑलरेडी आपका हैवी है ही सूट का, तो उसके अंदर सिर्फ आप एक मोतियों की लेस लगा लें और कुछ लटकन्स लगा लें तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन रहेगा इस लहंगे के साथ। तो आपको ये Designs और आइडियाज़ कैसे लगे प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।